हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास क्लास अलेवेंथ का यूनिट नंबर चार का वीडियो नंबर 47। तो बेटे ये यूनिट नंबर चार का सैंतालीसवां वीडियो है और इससे पहले छियालीस वीडियो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और कुछ समय बाद आई बटन में भी लिंक आ जाएगा, जहां आप यूनिट नंबर चार के सभी वीडियोस को देख सकते हो, समझ सकते हो और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हो, जो एग्जाम में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। इसी के साथ साथ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ नोट्स का लिंक भी मिल जाएगा और आप पीडीएफ नोट्स के लिए टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हो kmd saharanpur। तो देखते हैं आज का हमारा टारगेट क्या है। आज बेटे हमें पढ़ना है यूनिट नंबर चार के एनसीईआरटी के उदाहरण व अभ्यास प्रश्न, और ये अभ्यास प्रश्नों का या एक्सरसाइज का भाग नंबर एक है, यानी एनसीईआरटी के यूनिट नंबर चार के अभ्यास प्रश्नों का पहला पार्ट। और इसमें हम एग्जाम्पल्स भी सारे कवर कर लेंगे एनसीईआरटी में जितने भी उदाहरण इस यूनिट में दिए गए हैं। अब यहाँ देखो, अब तक हमने क्या किया है, अब तक हमने छियालीस वीडियोस में यूनिट नंबर चार के सभी टॉपिक्स को कवर कर लिया है। जितने भी टॉपिक थे वो सभी हमने कवर किए हैं और कोई भी टॉपिक स्किप नहीं किया है। यदि आप वास्तविकता में केमिस्ट्री को समझना चाहते हो और आपको केमिस्ट्री से बहुत डर लगता है तो आपको प्लेलिस्ट के अनुसार पढ़ना चाहिए। यदि आप चैनल के होम पेज पर जाओगे और प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग अपनी पढ़ाई करोगे तो इस बात की हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आप केमिस्ट्री को बिल्कुल भी केमिस्ट्री से डरना बंद कर दोगे एकदम, और केमिस्ट्री को बहुत ज़्यादा पसंद करोगे, केमिस्ट्री से बिल्कुल भी नहीं डरोगे। और ऐसा भी हो सकता है कि केमिस्ट्री आपका फेवरेट सब्जेक्ट बन जाए, पर इसके लिए आपकी मेहनत और ईमानदारी की बहुत आवश्यकता पड़ेगी। आपको प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग हर एक यूनिट को डेफिनेट सीक्वेंस में स्टडी करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैटर सब बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है सबके लिए। स्टार्ट करते हैं। थ्योरी हमने कंप्लीट कर ली है यूनिट नंबर चार की, और आज हमें एनसीईआरटी के एग्जाम्पल स्टार्ट करने हैं और एक्सरसाइज के क्वेश्चन भी देखने हैं। तो सबसे पहले देखते हैं उदाहरण नंबर चार पॉइंट एक। चार पॉइंट एक का मतलब चौथे यूनिट का पहला उदाहरण। इन्होंने कहा है कि सीओ के अणु की लुईस बिंदु संरचना लिखें। भाई सीओ माने कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन की बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? चार। तो ये चार इलेक्ट्रॉन जो ब्लू कलर के दिखाए हुए हैं ये तो कार्बन के हैं, और ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में होते हैं छः इलेक्ट्रॉन, सबको पता है। ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में छः इलेक्ट्रॉन हैं, तीन और दो पाँच, और ये छठा इलेक्ट्रॉन कहाँ है? कार्बन की तरफ। ये इलेक्ट्रॉन जो रेड कलर का है वो कार्बन का नहीं है, ऑक्सीजन का था, और ये इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन से निकला है और कार्बन की तरफ गया है। इसलिए मैं कह सकता हूँ कि कार्बन के ऊपर आप प्रभावी नाभिकीय आवेश माइनस वन और ऑक्सीजन के ऊपर प्लस वन आवेश आप दिखा सकते हो। ठीक है, यदि आप दिखा सकते हो तो दिखाओ, नहीं तो कोई आवश्यकता तो नहीं है। तो क्या होता है कि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच तीन तीन इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है। भाई इसका एक, इसके रेड कलर के इलेक्ट्रॉन थे, इसके ब्लू कलर के थे। देखो इस कार्बन के पास एक रेड कलर का इलेक्ट्रॉन है ना, ये रेड कलर का इलेक्ट्रॉन किसका है? ऑक्सीजन का है। इसमें से इलेक्ट्रॉन इधर गया तो इसलिए यहाँ माइनस वन और प्लस वन चार्ज हमने दिखाया है, जिसे दिखाने की कोई ज़्यादा आवश्यकता तो नहीं है। बहुत सारी बुक्स ऐसी हैं जहाँ आवेश नहीं दिखा रखा है और कुछ बुक्स में आवेश दिखा रखा है। तो तीन तीन इलेक्ट्रॉनों की यदि साझेदारी होगी तो कार्बन और ऑक्सीजन के बीच बनता है ट्रिपल बॉन्ड। तो ये लुईस डॉट स्ट्रक्चर है किसका? कार्बन मोनोऑक्साइड का। इस स्ट्रक्चर को पक्का करके जाना है, एग्जाम में आने के चांस हैं बहुत ज़्यादा। हमेशा ध्यान रखना कि एनसीईआरटी में जो उदाहरण पाठ्यनीत प्रश्न और अभ्यास प्रश्न दिए होते हैं उनमें से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैं केवल यहाँ आपके अलेवेंथ क्लास के हाफ ईयरली या एनुअल एग्जाम की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ कि आपके हाफ ईयरली और एनुअल में तो आ ही सकते हैं, पर यदि आप मेडिकल या इंजीनियरिंग के टेस्ट में बैठते हो वहाँ भी आते हैं इनके क्वेश्चन, एनसीईआरटी के ही क्वेश्चन आते हैं। यदि नीट के पेपर में बैठोगे या जेई में तो एनसीईआरटी से ही सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, ध्यान रखना केमिस्ट्री में। ठीक है, उसके बाद उदाहरण नंबर 4.2 यानी दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं चौथे यूनिट का। नाइट्राइट आयन यानी NO2 नेगेटिव या NO2 माइनस के लिए लुईस संरचना लिखिए। लुईस स्ट्रक्चर लिखनी है। तो नाइट्रोजन की बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? पाँच। पाँच इलेक्ट्रॉन हमने बना दिए। ठीक है, ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? छः। ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में छः होते हैं, पर यहाँ सात इलेक्ट्रॉन हैं। ये सात इलेक्ट्रॉन क्यों हैं? क्योंकि इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है NO2 के ऊपर। इस नेगेटिव चार्ज को या तो ब्रैकेट के ऊपर दिखा दो आप, जैसे मैंने दिखा रखा है, या फिर आप केवल इस परमाणु के ऊपर भी माइनस आवेश यानी ऋण आवेश दिखा सकते थे। तो ये जो रेड कलर का इलेक्ट्रॉन है ये इस नेगेटिव चार्ज के कारण ही आया हुआ है एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन, इसलिए ऑक्सीजन के पास हमने छह इलेक्ट्रॉन ना दिखाकर सात इलेक्ट्रॉन दिखाए हैं। क्लियर?
अब इस ऑक्सीजन को देखो, इस ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? छः। छः ही तो होते हैं बाहरी कक्षा में ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन। तो होगा क्या, नाइट्रोजन के पास पाँच थे, तो सबसे पहले क्या होगा कि ये ऑक्सीजन के पास सात हैं, सात तो अपने और एक नाइट्रोजन का आठ हो गए, ये तो खुशियां मना रहा। इसके पास कितने थे? छः, दो नाइट्रोजन के ले लिए। देखो इस जो हमने ये वलय बनाया है गोला, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन हैं? आठ है ना, छः इसके और दो नाइट्रोजन के ले लिए। ये ऑक्सीजन के पास भी आठ हो गए, ये भी खुशियां मना रहा। अब बेचारे की नाइट्रोजन की हालत और ही ख़राब। नाइट्रोजन के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में होते हैं पाँच इलेक्ट्रॉन, तीन की इसे ज़रूरत है, तो एक इलेक्ट्रॉन तो इसका ले लिया और दो इलेक्ट्रॉन इसके ले लिए। तो नाइट्रोजन के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में भी कितने इलेक्ट्रॉन हो चुके हैं? आठ। तो ये तीनों खुश हैं। तो ऐसा होता है नाइट्राइट आयन का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर या लुईस डॉट स्ट्रक्चर आप इसे कह सकते हो। और यदि आपको बॉन्ड स्ट्रक्चर बनाना है, बंध सूत्र, तो आप जहां एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी हुई है वहां सिंगल बॉन्ड बना दिया हमने, और यहाँ दो दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी हुई है, देखो दो नाइट्रोजन के और दो ऑक्सीजन के, तो यहाँ हमने बना दिया डबल बॉन्ड। क्लियर। और ये ऊपर एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यों का त्यों है। लोन पेयर तो पता है ना सबको, एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म, खाली पड़ा हुआ इलेक्ट्रॉन का जोड़ा। अच्छा, इसके साथ साथ आप ऐसा भी स्ट्रक्चर बना सकते हो, ये दोनों इसकी अनुनादी संरचनाएं हैं। आपने सिंगल बॉन्ड इधर, डबल बॉन्ड इधर बनाया, देखो हमने डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड पलट दिया नहीं, तो आप स्ट्रक्चर को ऐसे या ऐसे बना सकते हो, या फिर ऐसा भी कह सकते हो कि ये, ये वाली जो संरचना है वो इसमें बदलती रहती है और ये संरचना इसमें बदलती रहती है, दोनों संरचनाएं एक दूसरे में इंटर कन्वर्टेबल हैं, यानी बदलती रहती हैं। ठीक है, तो दूसरा क्वेश्चन था नाइट्राइट आयन NO2 नेगेटिव के लिए लुईस संरचना बनानी थी, हमने बना दी। अब आते हैं तीसरे क्वेश्चन पर। देखो तीसरा क्वेश्चन, उदाहरण 4.3, चौथे यूनिट का तीसरा उदाहरण, CO3 टू माइनस यानी CO3 डबल नेगेटिव या कार्बोनेट आयन की संरचना की व्याख्या अनुनाद द्वारा कीजिए। यहाँ ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुन लो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कार्बोनेट आयन की अनुनादी संरचना आपको बनानी आनी चाहिए। कार्बोनेट आयन की अनुनादी संरचना आपको बनानी आनी चाहिए। तीन होती हैं इसकी अनुनादी संरचनाएं। देखो कार्बन चार बॉन्ड बनाता है, सबको पता है कार्बन की बाहरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसे चार बॉन्ड बनाने होते हैं। तो कार्बन को चार बॉन्ड हमने बनवाए। ऑक्सीजन इधर डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, यहाँ और यहाँ ये दोनों ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं। अब सवाल खड़ा होता है कि सर ये सिंगल बॉन्ड से क्यों जुड़े हुए हैं, ये डबल बॉन्ड से क्यों जुड़ा हुआ है? ये डबल बॉन्ड से इसलिए जुड़ा हुआ है क्योंकि इसकी बाहरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन है, तो आठ करने के लिए दो की तो आवश्यकता है।
तो ये दो दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होगी कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में, इसलिए डबल बॉन्ड बना। पर इस ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में छह इलेक्ट्रॉन नहीं है, क्योंकि ए इसके ऊपर एक माइनस चार्ज है। देखो इसके ऊपर दो इकाई ऋणावेश होता है ना, तो एक तो चार्ज यहाँ गया और एक यहाँ गया, तो यानी इसके पास भी सात इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे और इसके पास भी सात इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो जब इन नीचे वाले दोनों कार्बन के पास सात इलेक्ट्रॉन है तो आठ करने के लिए एक की तो ज़रूरत है, तो इसलिए नीचे वाले दोनों कार्बन जो नेगेटिव चार्ज वाले कार्बन हैं, सॉरी नेगेटिव चार्ज वाले ऑक्सीजन हैं, वे सिंगल बॉन्ड ही बनाएंगे। तो इन्होंने बनाया है सिंगल बॉन्ड और ऊपर वाले ने बनाया डबल बॉन्ड। बस अब आपको क्या करना है कि आपको पता है एक डबल बॉन्ड बनेगा, दो सिंगल बॉन्ड बनेंगे। जहां डबल बॉन्ड बनेगा वहां कोई आवेश नहीं दिखाना है ऑक्सीजन के ऊपर, जहां जहां सिंगल बॉन्ड बनेगा वहां ऑक्सीजन के ऊपर एक एक इकाई ऋणावेश दिखाना है। समझ में आई बात? अब आप इन बॉन्ड्स को रोटेट कर दोगे। देखो ये डबल बॉन्ड है, हमने डबल बॉन्ड यहाँ लिया है, हम दोनों सिंगल बॉन्ड इधर हैं। डबल बॉन्ड वाले ऑक्सीजन पर कोई भी आवेश नहीं दिखाना है और डबल बॉन्ड वाले ऑक्सीजन पर आपको दो क्या दिखाने हैं, लॉन पेयर, दो इलेक्ट्रॉनों के खाली पड़े हुए जोड़े। जबकि सिंगल बॉन्ड वाले ऑक्सीजन परमाणुओं पर एक एक तो दिखाना है ऋणावेश और तीन तीन दिखाने हैं लॉन पेयर। तो डबल बॉन्ड यहाँ था, अब यहाँ लिया है, अब हम यहाँ ले आएंगे। तो तीन तरह के आप जो है स्ट्रक्चर कार्बोनेट के बनाओगे और उनके बीच में तीर के ऐसे निशान लगाओगे कि ये संरचनाएं एक दूसरे में क्या हो रही हैं, बदल रही हैं। क्लियर बात? तो इस तरीके से जो है तीसरा क्वेश्चन सॉल्व होता है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर। CO2 की संरचना की व्याख्या करें। CO2 की अनुनादी संरचनाएं हमें बनानी है और CO2 में कार्बन बीच में होता है, चार बॉन्ड इसे बनाने हैं, चारों बना लिए, दो बॉन्ड इधर और दो बॉन्ड इधर। ऑक्सीजन आपको पता है ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो बाहरी कक्षा में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं तो आठ करने के लिए दो इलेक्ट्रॉनों की आवश्यकता है, तो दो इलेक्ट्रॉन पूरे करने के लिए डबल बॉन्ड बनाता है ऑक्सीजन। ठीक है, बीच में कार्बन, दोनों तरफ डबल बॉन्ड से जुड़े हुए ऑक्सीजन। इसके पास भी कितने इलेक्ट्रॉन हैं, चार, छः थे ना, छः में से दो इलेक्ट्रॉन तो बॉन्ड बनाने की प्रोसेस में चले गए। इसी तरीके से इसके पास चार इलेक्ट्रॉन है, यानी दो लोन पेयर इसके पास, दो लोन पेयर इसके पास। इसके अलावा इसकी अनुनादी संरचनाएं होती हैं दो और। क्या हो सकता है कि एक के ऊपर, एक ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाए, एक के ऊपर पॉजिटिव। जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा उसके पास एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ जाएगा, यानी इलेक्ट्रॉन अभी कितने हैं इसके पास, छः थे नॉर्मली, अब हो जाएंगे सात। जब इसके पास सात इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे तो फिर तो सिंगल बॉन्ड की ज़रूरत है। और नॉर्मली इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन थे, छः, एक इलेक्ट्रॉन यदि इसके पास से चला गया तो पाँच बचे, और यदि पाँच बचे फिर तो पाँच और तीन आठ, ट्रिपल बॉन्ड की आवश्यकता इसे पड़ेगी, त्रिबंध की। तो इसलिए आप इसके ऊपर नेगेटिव, यदि इस ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव और इस ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज दिखाते हैं तो इस पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो जाती है सात और इस पर हो जाती है पाँच।
जिसके पास सात इलेक्ट्रॉन है, आठ करने के लिए एक बॉन्ड की ज़रूरत है, और जिसके पास पाँच इलेक्ट्रॉन है, आठ करने के लिए तीन बॉन्ड की ज़रूरत है, तो वो तीन बॉन्ड बनाएगा। फिर आप एक अनुनादी संरचना इसकी जस्ट अपोजिट बना सकते हो कि ट्रिपल बॉन्ड को इधर दिखा देंगे और सिंगल बॉन्ड को इधर। ये देखो ट्रिपल बॉन्ड इधर और सिंगल बॉन्ड इधर, और जिधर ट्रिपल बॉन्ड है उधर ऑक्सीजन परमाणु के ऊपर हमने पॉजिटिव चार्ज दिया, और जिधर सिंगल बॉन्ड है वहाँ ऑक्सीजन परमाणु के ऊपर नेगेटिव चार्ज। तो CO2 की संरचना, ये जो तीन अनुनादी संरचनाएं होती हैं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें भी पक्की करके जाना है आपको, ठीक है। अनुनादी संरचनाओं की एक खासियत होती है। खासियत ये होती है, वैसे तो मैंने अनुनादी संरचनाओं की या अनुनाद की विशेषताएं आपको पढ़ा रखी हैं बहुत डिटेल में, पर इस एग्जाम्पल को या ऊपर वाले एग्जाम्पल को देखते हुए मैं आपको एक बात बताता हूँ कि अनुनाद में जो आपको दो या दो से अधिक प्रकार की अनुनादी संरचनाएं मिलती हैं ना, तो इन अनुनादी संरचनाओं में केवल इलेक्ट्रॉन की ही जगह बदलती है, कोई भी परमाणु अपनी जगह नहीं बदलता है। इस बात को घुसा लो दिमाग में। अनुनादी संरचनाओं में इलेक्ट्रॉन अपनी जगह बदल सकते हैं पर परमाणु अपनी जगह नहीं बदलता है कभी भी। कोई भी तत्व का परमाणु अनुनादी संरचनाओं में अपनी जगह नहीं बदलता है। चलो अगली बात कर रहे हैं। तो ये चार एग्जाम्पल दे रखे थे, अब आगे हम एक्सरसाइज के क्वेश्चंस पर। देखो चार एग्जाम्पल थे हमारी एनसीईआरटी की किताब में, चारों एग्जाम्पल हमने कर लिए। अब देखते हैं अभ्यास का पहला क्वेश्चन, रासायनिक आबंध के बनने की व्याख्या कीजिए। सबको पता है, पढ़ा रखा है ना भाई। कोई भी परमाणु है ना, उसकी दो इच्छाएं हैं और दोनों इच्छाएं एक ही नतीजे तक पहुंचती हैं। परमाणु की पहली इच्छा होती है कि यार मेरी बाहरी कक्षा पूरी भर जाए, यानी बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएं, यानी बाहरी कक्षा ऐसी हो जाए जैसे अक्रिय गैसों की बाहरी कक्षा होती है। <laughs> एक तो इच्छा ये होती है, और दूसरी इच्छा ये होती है कि यार मैं स्थायी हो जाऊं, स्टेबल हो जाऊं। और स्थायी कैसे होगा परमाणु? स्थायी तब होगा जब उसका एनर्जी लेवल थोड़ा घट जाएगा। यदि परमाणु का एनर्जी लेवल डाउन हो जाएगा ना, तो मैं कहूँगा कि यार परमाणु स्थायी हो चुका है। क्लियर बात? तो आपको ध्यान रखना है कि प्रत्येक परमाणु या तो चाहता है कि मेरी बाहरी कक्षा पूरी भर जाए, और या तो चाहता है मैं एनर्जी लेवल अपना घटा के स्टेबल हो जाऊं। तो इन दोनों कामों में सफलता प्राप्त करने के लिए एक परमाणु को दूसरे परमाणु से जुड़ना पड़ता है, और वो एक परमाणु दूसरे परमाणु से जुड़ता है सिर्फ इन दो लालचों में। दो लालच होते हैं ये, और इसलिए ही बनता है रासायनिक बंध दो परमाणुओं के बीच। इसमें केवल पहले परमाणु का लालच नहीं होता कि मुझे ही लालच है मैं दूसरे से जुड़ूंगा, दूसरे को भी लालच होता है कि वो भी, उसके दिमाग में भी ये दोनों बातें ही बैठी हुई हैं।
क्लियर? तो यहाँ लिखा हुआ है रासायनिक आबंध के बनने की व्याख्या कीजिए। प्रत्येक परमाणु या तो अपनी बाहरी कक्षा को अक्रिय गैसों के समान संतृप्त करना चाहता है, या तो वो चाहता है कि मेरी बाहरी कक्षा अक्रिय गैसों जैसी हो जाए। अक्रिय गैसों की बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, हीलियम को छोड़कर। हीलियम की बाहरी कक्षा तो दो इलेक्ट्रॉनों में ही संतृप्त हो जाती है, क्योंकि हीलियम के पास तो एक ही कक्षा है ना, और एक कक्षा तो दो इलेक्ट्रॉनों में ही भर जाती है। तो प्रत्येक परमाणु या तो अपनी बाहरी कक्षा को अक्रिय गैसों के समान संतृप्त करना चाहता है, संतृप्त माने पूरा भरा हुआ, फुल्ली फिल्ड, या फिर अपने ऊर्जा स्तर को घटाकर स्थायी होना चाहता है, या फिर अपने एनर्जी लेवल को डाउन करके स्टेबल होना चाहता है, स्थायी होना चाहता है। ऐसा करने के लिए देखो क्या लिखा हुआ है, ऐसा करने के लिए वह दूसरे परमाणु से जुड़कर बंध बनाता है, इसलिए बंध बनते हैं। ये बंध बनने के कारण ये दो लालच हैं। जैसे इलेक्ट्रॉन के आदान प्रदान के कारण बनने वाला जो बंध होता है उसे आप क्या कहते हो, आयनिक बंध कहते हो ना। और इलेक्ट्रॉन की साझेदारी के कारण बनने वाले बंध को आप क्या कहते हो, सहसंयोजक बंध। अब देखो एक एग्जाम्पल है, सोडियम की बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन था, क्लोरीन की बाहरी कक्षा में सात इलेक्ट्रॉन थे। सबको पता है ना भाई, आपको मैंने सिखा रखा है कि कौन से तत्व को कौन से वर्ग में रखा गया है और उसकी बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हैं। ये चीज़ मोटी मोटी आपको पता होनी चाहिए। तो सोडियम की बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है, तो आठ करने के लिए इसने एक इलेक्ट्रॉन अपना दे दिया और क्लोरीन ने इससे ले लिया। वही बात है, पुराने ज़माने वाली धातु है, धातु की आदत इलेक्ट्रॉन देने की है और अधातु है, इसकी आदत इलेक्ट्रॉन लेने की है। तो धातु ने अपनी आदत दिखाई और अधातु ने अपनी आदत दिखाई। तो इलेक्ट्रॉन जब सोडियम से क्लोरीन की तरफ शिफ्ट होगा तो सोडियम में से इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो सोडियम के ऊपर तो धनावेश आ ही जाएगा, और क्लोरीन में एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ जाएगा तो क्लोरीन के ऊपर ऋणावेश आ जाएगा। और जब इनके ऊपर विपरीत प्रकृति के आवेश आ जाएंगे, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव चार्ज इसके ऊपर आ जाएगा, तो अपोजिट चार्ज तो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते ही हैं। तो इस धनायन और ऋणायन के बीच जो आकर्षण बल लगता है ना, उस आकर्षण बल का नाम ही है आयनिक बंध। आयनिक बंध का मतलब विपरीत आवेशित आयनों को आपस में पकड़ के रखने वाला, जोड़ के रखने वाला आकर्षण बल, ठीक है। तो इन्होंने पहला क्वेश्चन हमारे से पूछा था कि रासायनिक आबंध के बनने की व्याख्या कीजिए। बता दिया क्यों बनता है, दो लालच हैं और उसके एग्जाम्पल भी आपको दे दिया। अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, चलो अभ्यास का दूसरा। निम्न परमाणुओं के लुईस बिंदु प्रतीक लिखिए। भाई मैग्नीशियम का लुईस बिंदु प्रतीक लिखना है, सबको पता है। मैग्नीशियम की बाहरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो मैग्नीशियम के ऊपर दो इलेक्ट्रॉन हमने बना दिए। सोडियम, लुईस बिंदु प्रतीक का मतलब उस तत्व का संकेत लिखो और उसके ऊपर दिखाओ उन इलेक्ट्रॉनों को जो उसकी बाहरी कक्षा में उपस्थित होते हैं। सबको पता है बाहरी कक्षा में किसके कितने इलेक्ट्रॉन हैं। बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या निकालने का अच्छा तरीका यह है कि उसकी वर्ग संख्या आपको पता होनी चाहिए। यदि वो एस ब्लॉक का तत्व है या फिर पी ब्लॉक का तत्व है तो बड़ी आसानी से आप आउटर मोस्ट ऑर्बिट में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स उसके याद रख सकते हो, और मैंने सिखा भी रखा है आपको कैसे। तो मैग्नीशियम का हमने संकेत लिखा और इसके ऊपर कितने इलेक्ट्रॉन दिखाए, दो, क्योंकि मैग्नीशियम के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में दो ही इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसी तरीके से हमने सोडियम, सोडियम कहा था नहीं ना, सोडियम का संकेत लिखा और सोडियम की बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होता है तो सोडियम के ऊपर हमने एक इलेक्ट्रॉन दिखा दिया। बोरोन, बोरोन तीसरे वर्ग का है, बाहरी कक्षा में तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, तीन इलेक्ट्रॉन दिखा दिए। आप ऐसे भी दिखा सकते हो कि दो इलेक्ट्रॉन इकट्ठे और एक अलग, यानी दो इलेक्ट्रॉनों का तो जोड़ा बना दिया, जैसे ये जोड़ा बन रहा है। उसके बाद ऑक्सीजन, ऑक्सीजन सोलहवें वर्ग का है या छठे वर्ग का भी आप इसे कह सकते हो। बाहरी कक्षा में इसके होते हैं छह इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन का संकेत लिखा और छह इलेक्ट्रॉन दिखा दिए। तीन लॉन पेयर होते हैं ना इसके पास, तीन इलेक्ट्रॉन पेयर होते हैं ना इसके पास। नाइट्रोजन, अब नाइट्रोजन तो यहाँ हमने लिखा ही नहीं है कहीं, नाइट्रोजन का तो आंसर ही नहीं लिखा, लिख लोगे आंसर। नाइट्रोजन की बाहरी कक्षा में होते हैं पांच इलेक्ट्रॉन, कितने होते हैं, पांच, सही कर लेना इसे अपने आप। नाइट्रोजन के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो नाइट्रोजन लिखो और पांच इलेक्ट्रॉन दिखाओ। दो, दो चार और एक पांच, यानी दो दो के जोड़े चार हो जाएंगे और एक अकेला दिखा देना। ब्रोमीन, ब्रोमीन की बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, सत्रहवें वर्ग का है, हेलोजन है, सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ब्रोमीन लिखा, दो दो चार दो छः और एक अकेला है सात, ठीक है। नाइट्रोजन कर लेना आप अपने आप। अब देखते हैं अभ्यास का तीसरा क्वेश्चन। निम्न परमाणु तथा आयनों के लुईस बिंदु प्रतीक लिखिए। सल्फर का और सल्फाइड आयन का, एल्यूमिनियम का और एल्यूमी, एल्यूमिनियम ट्रिपल पॉजिटिव आयन का, हाइड्रोजन का और हाइड्रोजन नेगेटिव का, ठीक है, एच नेगेटिव का। तो सल्फर का इलेक्ट्रॉन बिंदु सूत्र या लुईस बिंदु सूत्र लिखना है तो सल्फर की बाहरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, सोलहवें वर्ग का है, ऑक्सीजन का भाई है, छह दिखा दिए। यदि सल्फर के ऊपर दो इकाई ऋणावेश है तो समझ जाओ सल्फर के पास दो इलेक्ट्रॉन फालतू आए हुए हैं, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है दो। तो सल्फर के पास यदि दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा हुए तो छह तो थे ही इसके अपने पास, और दो और आगे तो कितने हो जाएंगे, आठ। देखो आठ नहीं हो गए इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन, ठीक है, और दो नेगेटिव चार्ज की वजह से ही आए हैं दो इलेक्ट्रॉन ही एक्स्ट्रा। फिर एल्यूमिनियम, ये एल्यूमिनियम ही तो है। फिर एल्यूमिनियम तेरहवें वर्ग का है, बाहरी कक्षा में तीन इलेक्ट्रॉन दिखा दिए, और A L triple positive, triple positive का मतलब तीन इलेक्ट्रॉन निकल चुके हैं।
जब किसी के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आता है तो इलेक्ट्रॉन निकलने के कारण आता है, और नेगेटिव चार्ज आता है तो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आने के कारण आता है। यदि आप हर एक चैप्टर की, हर एक यूनिट की वीडियोस को प्लेलिस्ट के अकॉर्डिंग देखते हो तो आपको इस बात का पहले से पता होगा, ठीक है। तो पॉजिटिव चार्ज है तो इस कितना पॉजिटिव चार्ज है, तीन इकाई, तो समझ जाओ तीन इलेक्ट्रॉन निकले हुए, तीन तो थे ही गरीब के पास और तीनों निकल गए, तो कोई भी इलेक्ट्रॉन इसके पास नहीं बचा है। फिर है एच, एच, ठीक है, हाइड्रोजन पहले वर्ग का है, बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन, तो एक इलेक्ट्रॉन हमने दिखा दिया। एच नेगेटिव का मतलब एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ चुका है, तो हाइड्रोजन के पास हो गए हैं दो इलेक्ट्रॉन आउटर मोस्ट ऑर्बिट में। भाई हाइड्रोजन की वही तो पहली कक्षा, वही बाहरी कक्षा, क्या आउटर मोस्ट ऑर्बिट, एक तो कक्षा ही है हाइड्रोजन के पास, और नेगेटिव चार्ज हमने दिखा दिया, ठीक है। उसके बाद अगली बात करते हैं, चलो अभ्यास का चौथा क्वेश्चन, निम्न अणुओं तथा आयनों की लुईस संरचना लिखिए। एच टू एस का स्ट्रक्चर बनाना है, एस आई सी एल फोर का, बी ई एफ टू का, कार्बोनेट आयन का, H C double O H formic acid का। बहुत आसान है। देखो एच टू एस, सल्फर के पास छः इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन के पास एक, हाइड्रोजन के पास एक, ठीक है। हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स को क्रॉस से दिखा रखा हमने, सल्फर के इलेक्ट्रॉन को डॉट से। हाइड्रोजन का एक अपना, एक सल्फर का, दो हो गए, खुशियां मना रहा। ये हाइड्रोजन का एक अपना, एक सल्फर का इसने ले लिया साझेदारी में, खुशियां मना रहा। इसी तरीके से सल्फर कह रहा कि मैं क्या तुझे छोड़ दूंगा, तुमने दोनों ने मेरा फ़ायदा उठाया तो मैं भी तो तुम्हारा फ़ायदा उठाऊंगा। तो सल्फर के छः तो इलेक्ट्रॉन अपने पास थे, एक इस हाइड्रोजन का और एक इस हाइड्रोजन का लिया साझेदारी में, तो छः और दो आठ, खुशियां मना रहे तीनों। तो यहाँ एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी हुई है तो सिंगल बॉन्ड बनेगा, और यहाँ भी एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी हुई है तो यहाँ भी सिंगल बॉन्ड बनेगा। इस तरह बनता है ये सिंगल बॉन्ड। क्लियर बात। उसके बाद हम यहाँ देख रहे हैं दूसरा हमारा क्या था, दूसरा था S I C L four. S I चार इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्षा में, सभी सी एल के पास सात सात इलेक्ट्रॉन हैं। तो एस आई क्या करेगा, पहले तो सी एल देखो सात और एक एस आई का आठ, इसी तरह ये सी एल सात अपने और एक एस आई का आठ, सात इसके अपने और एक एस आई का आठ, सात इसके अपने और एक एस आई का आठ। हर एक सी एल के पास आठ आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, सात सात तो अपने और एक एक सिलिकॉन का। सारे सी एल खुश हैं, आउटर मोस्ट ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन हो चुके हैं। पर इसकी एस आई का तो देखो क्या होगा, सिलिकॉन के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में चार इलेक्ट्रॉन हैं, आठ करने के लिए चार की इसे ज़रूरत है, तो चारों से एक एक इलेक्ट्रॉन लिए इसने साझेदारी में, तो चार तो अपने और चार एक एक सी एल के आठ हो चुके हैं, ये भी खुश है। सबके पास आठ आठ इलेक्ट्रॉन हो गए अष्टक नियम के अनुसार। तो सबके बीच में एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी हुई है। देखो देखो इसके और इसके बीच में यदि मैं कहूँ तो एक एक इलेक्ट्रॉन ही तो आ रहे हैं यहाँ पे, तो इसलिए एस आई और चारों सी एल के बीच सिंगल सिंगल बॉन्ड बनेगा। आप जिनके पास लोन पेयर बच जाते हैं ना उन्हें दिखा दिया करो। जैसे यहाँ सल्फर के पास ये दो लोन पेयर हैं जिन्होंने बॉन्डिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट नहीं किया है, तो हमने दोनों लोन पेयर यहाँ बॉन्ड स्ट्रक्चर में भी दिखा दिए। ये तो डॉट स्ट्रक्चर था, ये बॉन्ड स्ट्रक्चर है। डॉट स्ट्रक्चर बॉन्ड स्ट्रक्चर में देखो सिलिकॉन के पास कोई लोन पेयर नहीं है, पर हर एक Cl के पास तीन तीन लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन बचे हुए हैं, इसलिए तीन तीन लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हमने दिखा दिए हैं। तीसरा हमारा था B E F two. B E outer most orbit में दो इलेक्ट्रॉन, फ्लोरीन के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में सात और इसके साथ सात और एक आठ, सात और एक आठ, ठीक है। फ्लोरीन आठ, फ्लोरीन आठ, दोनों खुश हैं। बी ई है दुखी, क्यों दुखी है? क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन है और यदि साझेदारी इनके साथ करेगा तो दो के कितने हो जाएंगे, चार, ठीक है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आता है कि सर इसकी बाहरी कक्षा में तो चार हुए तो क्या होगा इसका? भाई बाहरी कक्षा में भले ही इसके पास चार इलेक्ट्रॉन हुए हों, बहुत से ऐसे अणु होते हैं जो अष्टक नियम के अपवाद होते हैं, तो ये एक अष्टक नियम का अपवाद ही है। क्या है अष्टक नियम का अपवाद? क्योंकि इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन नहीं हो पाए हैं। प्रकृति में मैंने आपको पढ़ा रखे हैं ना अष्टक नियम के अपवाद, पढ़ा रखे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पक्का करके जाना है। चौथा देखो क्या है, चौथा है क्या है ये कार्बोनेट। देखो कार्बोनेट तो अभी समझाया ही था मैंने थोड़ी देर पहले। एक कार्बन है, चार इलेक्ट्रॉन है, ऑक्सीजन के पास छः, इसके पास सात, इसके पास सात। वैसे तो ऑक्सीजन के पास छः होते हैं, सात क्यों हुए? नेगेटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज के कारण। यहाँ तो एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी, यहाँ भी एक एक की और यहाँ दो दो की, तो यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ और यहाँ सिंगल बॉन्ड, दोनों जगह। क्लियर बात? बस ऐसा स्ट्रक्चर होता है। इसकी अनुनादी संरचनाएं मैंने आपको सिखाई और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो बार तो आ चुका है, थ्योरी में भी एक बार सिखाया था और एक्सरसाइज में आगे भी क्वेश्चन आएगा, ये पक्का है बिल्कुल एकदम, कई बार आएगा ये क्वेश्चन और एग्जाम में भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कार्बोनेट की अनुनादी संरचना। Formic acid H C double O H, देखो एच सी ये दो ओ हैं, ओ हैं और ये एच है। कार्बन के पास चार इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन, इस ऑक्सीजन के पास छः इलेक्ट्रॉन, इस ऑक्सीजन के पास छः, हाइड्रोजन के पास एक। सबको खुश कर रहे हैं। देखो हाइड्रोजन पे एक था, एक कार्बन का ले लिया, दो हो गए, खुश है। इस हाइड्रोजन के पास एक अपना था, एक ऑक्सीजन का ले लिया, खुश है। इस ऑक्सीजन को देखो छः थे, एक इस हाइड्रोजन का और एक इस कार्बन का, छः और दो आठ, खुश है। इस ऑक्सीजन को देखो छः अपने थे, दो कार्बन के ले लिए, देखो ठीक है, आठ, खुश है। अब इस कार्बन को देखो, कार्बन के पास चार अपने थे, एक इसका लिया पाँच और दो ऑक्सीजन के लिए सात और एक इस ऑक्सीजन का आठ, सब खुश हैं। तो जहाँ जहाँ एक एक इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है वहाँ वहाँ सिंगल बॉन्ड बनता है, और जहाँ जहाँ दो दो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है वहाँ डबल बॉन्ड बनता है, और जहाँ जहाँ तीन तीन इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है वहाँ ट्रिपल बॉन्ड बनता है। क्लियर? चलो अगला देख रहे हैं क्वेश्चन क्या है। कितने क्वेश्चन हुए? चार। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अभ्यास का पांचवा क्वेश्चन है, अष्टक नियम को परिभाषित कीजिए तथा इसके महत्व और सीमाओं को लिखिए। बताओ, अष्टक नियम पढ़ा रखा है ना? अष्टक नियम में आपको बता रखा है कि यार हर एक परमाणु की इच्छा है मेरी बाहरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएं, हाइड्रोजन और हीलियम को छोड़कर। हर एक परमाणु चाहता है मेरी बाहरी कक्षा में आठ हो जाएं। तो इससे क्या फायदा है? फायदा यह है कि बॉन्ड बनेंगे भाई। जब इन्हें अपनी इच्छा पूरी करनी है और दूसरे को भी अपनी इच्छा पूरी करनी है तो बॉन्ड तो बनाने पड़ेंगे ना। तो इसकी परिभाषा मैंने बता बता रखी है आपको और महत्व भी बता रखा है और सीमाएं। अष्टक नियम के अपवाद अभी तो जिक्र कर रहा था मैं थोड़ी देर पहले, थोड़ी देर पहले इसी के बारे में तो बात कर रहा था। देखो फिर भी यदि आप एक डेफिनेट सीक्वेंस में वीडियोस को नहीं देखते हो तो आपके लिए सजेशन है क्लास एलेवेंथ का यूनिट नंबर चार का वीडियो नंबर एक देख लो और वीडियो नंबर अट्ठारह देख लो। यदि आप पहला वीडियो देखोगे यूनिट चार का तो अष्टक नियम की जानकारी हो जाएगी, और यूनिट चार का वीडियो नंबर अट्ठारह देखोगे तो आपको अष्टक नियम के अपवादों की जानकारी हो जाएगी। ठीक है, मैंने आपको हिंट दे दिया कि यहाँ मैंने पढ़ाया था। उसके बाद आते हैं अभ्यास के छठे क्वेश्चन पर। आयनिक बंध बनाने के लिए अनुकूल कारकों को लिखिए। तो आयनिक बंध बनाने के कारक भी मैंने आपको सिखा रखे हैं क्लास अलेवेंथ का यूनिट चार का वीडियो नंबर चार। कब कब पॉसिबिलिटी होती है ज़्यादा आयनिक बॉन्ड बनने की, सारी बातें बहुत डिटेल में डिस्कस कर रखी हैं और बिल्कुल पोस्टमार्टम कर रखा है हर एक चीज़ का। ठीक है, यदि आप मेहनती और ईमानदारी हो ना, मेहनती मेहनती हो और ईमानदार हो तो आप बिल्कुल जानते हो इन सारी चीज़ों को। सातवां क्वेश्चन देखो चलो क्या है। सातवां क्वेश्चन है, निम्न अणुओं की आकृति की व्याख्या V S E P R सिद्धांत के अनुरूप कीजिए। B E C L two, B C L three, S I C L four, A S F five और एच टू एस और पी एस थ्री, इन सब के बारे में वेस्पर थ्योरी लगानी है। बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। इस क्वेश्चन को मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको समझा रखा है, पर फिर भी हम यहाँ दोबारा डिस्कस करेंगे इस चीज़ को, फास्टली डिस्कस करेंगे। जिन बच्चों को ये क्वेश्चन आते हैं ना करने में, केमिस्ट्री को काफ़ी हद तक जानते हैं। सबसे पहले B E C L two का देखा हमने, स्ट्रक्चर ऐसा होता है। संकरण इसमें क्या होगा, एस पी आपको पता है, बी ई ने दो सिग्मा बॉन्ड बनाए हैं। हमेशा संकरण केंद्रीय धातु परमाणु या केंद्रीय परमाणु का ही निकाला जाता है, ध्यान रखना।
तो दो सिग्मा बॉन्ड बनाए तो संकरण इसमें क्या होगा, बी का एस पी होगा, और एस पी संकरण है तो आकृति रेखीय होगी। संकरण के अनुसार आकृति तब तक सही होती है जब तक केंद्रीय परमाणु के पास कोई लॉन पेयर ना हो। यदि केंद्रीय परमाणु के पास केवल बॉन्ड पेयर हैं, बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हैं, तो संकरण के अनुसार आप आकृति को फिक्स कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। पर यदि केंद्रीय परमाणु के पास लॉन पेयर के साथ साथ bond pair, sorry bond pair के साथ साथ लॉन पेयर भी हैं, तो ये जो लॉन पेयर होते हैं ना, ये बहुत खतरनाक होते हैं। ये बॉन्ड पेयर्स को धक्का देते हैं बहुत ज़्यादा और बॉन्ड एंगल को घटने पर या घटाने पर मजबूर कर देते हैं। और फिर स्ट्रक्चर जैसा संकरण के अनुसार, नियमों के अनुसार जैसा स्ट्रक्चर होना चाहिए ना, ऐसा स्ट्रक्चर नहीं होता है। ठीक है, ध्यान रखना, जहां लॉन पेयर आएंगे ना वहां नियम कानून सब फेल हैं एलपी के आते ही। तो संकरण इसमें एसपी है। क्यों एसपी संकरण है आपको पता है, क्योंकि बीई ने बनाए हैं दो सिग्मा बॉन्ड। आकृति रेखीय, एसपी संकरण की आकृति रेखीय ही होती है यदि कोई लॉन पेयर तबाही मचाने ना आया हो। और बॉन्ड एंगल आपको पता है 180 डिग्री होगा। भाई जब आकृति रेखीय है, लीनियर स्ट्रक्चर है, तो बॉन्ड एंगल तो 180 होगा। संकरण, संकरण मतलब कैसा होगा, 180। ठीक है, क्लियर। यहाँ आप इस बात को लिख सकते हो कि इसके पास बॉन्ड पेयर दो हैं। कितने बॉन्ड पेयर हैं इसके पास? दो हैं। और लोन पेयर कितने हैं? जीरो। लिखना चाहो तो लिख सकते हो संकरण को बताने के लिए, या आकृति में डिस्टर्बेंस आया या नहीं आया इस चीज को बताने के लिए। दूसरा दे रखा था B C L three. B C L three का स्ट्रक्चर ऐसा होता है, आपको पता है तीन सिग्मा बॉन्ड है, तीन सिग्मा बॉन्ड है तो संकरण के क्या होगा, एस पी टू। भाई तीन सिग्मा बॉन्ड है तो तीन कक्षक होंगे, तीन कक्षक में एक एस कक्षक और दो पी कक्षक, ये तीन कक्षक ही संकरण की क्रिया में भाग ले रहे होंगे तो एस पी टू संकरण होगा। और आकृति कैसी होगी, त्रिकोणीय समतल, पता ही है आपको ट्राइगोनल प्लेनर स्ट्रक्चर होता है एस पी टू संकरण का। मतलब संकरण के हिसाब से आप स्ट्रक्चर तब तक सही बता सकते हो जब तक आपको कोई लॉन पेयर दिखाई नहीं देता है। लॉन पेयर यदि केंद्रीय परमाणु के ऊपर आया तो स्ट्रक्चर में गड़बड़ी मचा देगा, तबाही मचा देगा स्ट्रक्चर में एकदम। स्ट्रक्चर भी चेंज हो जाएगा, बॉन्ड एंगल भी चेंज हो जाएगा। बंद कोण कितना होता है, 120 डिग्री, सिंपल सी बात है। बॉन्ड पेयर इसके पास तीन है, लॉन पेयर कोई है नहीं, इसलिए तो मजे आ रहे हैं इसके, क्योंकि कोई लॉन पेयर नहीं है। तीसरा है S I C L four. S I C L four में चार सिग्मा बॉन्ड है तो संकरण एस पी थ्री होगा और कोई लॉन पेयर नहीं है तो आकृति चतुष्फलकीय होगी। बंध कोण 109 डिग्री 28 मिनट होगा और बॉन्ड पेयर इसके पास चार हैं, लॉन पेयर इसके पास कोई नहीं है, जब ही तो खुशियां मना रहा। उसके बाद A S F five, A S F five में संकरण एस पी थ्री डी होता है क्योंकि पांच सिग्मा बॉन्ड है, गिन लो चाहे।
आकृति त्रिकोणीय द्विपिरामिड होती है, सब कुछ सिखा रखा है। बॉन्ड एंगल 120 डिग्री और 90 डिग्री, कुछ लोग कहते हैं 180 भी लिखो जी, हाँ लिखना चाहो तो लिख लो यदि आपके क्लास में पढ़ाया हो। बॉन्ड पेयर इसमें पाँच है, लोन पेयर इसमें जीरो है, इसलिए खुशियाँ मना रहा क्योंकि लोन पेयर डिस्टर्ब करने के लिए नहीं आए हैं। उसके बाद एच टू एस था, एच टू एस में आपका संकरण एस पी थ्री होता है। यहाँ दिक्कत होगी, ये दो लोन पेयर खड़े हुए हैं यहाँ ऊपर, ये दो दुश्मन हैं, ये तबाही मचा देंगे। संकरण एस पी थ्री सारी दुनिया को पता है, एस पी थ्री संकरण की आकृति चतुष्फलकीय होती है, पर यहाँ आकृति चतुष्फलकीय नहीं है। यहाँ तो आकृति हमने लिखी है वी रूपी। कैसी लिखी है? वी रूपी। भाई वी रूपी <laughs> वी रूपी चतुष्फलकीय होनी चाहिए थी, पर वी रूपी है, वी शेप्ड है। क्यों है पता ही है आपको, वेस्पर थ्योरी पढ़ रखी है ना, valency shell electron pair repulsion theory. ये जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है ये रिपेल कर रहे हैं इस बॉन्ड पेयर, इस बॉन्ड पेयर को धक्का दे रहे हैं नीचे की तरफ को, बॉन्ड एंगल घटा ले, हम हैं तो बाकी सब पानी कम है, लोन पेयर ऐसे कह रहे हैं। बॉन्ड एंगल छोटा होगा 109 डिग्री 28 मिनट से। यदि ये लोन पेयर ना होते, इनके जगह कोई बॉन्ड पेयर होते दो, तो बॉन्ड एंगल 109 डिग्री 28 मिनट होता है, जैसे आपका ऊपर S I C L four, S I F five जो भी था वो उसमें आया था, चार बॉन्ड पेयर थे जिसमें, और बॉन्ड पेयर तो इसमें दो हैं, दो ही तो हैं बॉन्ड पेयर, एक तो बॉन्ड ये है, एक तो बॉन्ड ये है। लोन पेयर कितने हैं? दो। ये दो लोन पेयर नहीं तो यहाँ तबाही मचाई सारी, आकृति नहीं तो बेचारे की चतुष्फलकीय होती। बॉन्ड एंगल 109 डिग्री 28 मिनट होता है और यहाँ छोटा है 109 डिग्री 28 मिनट से। क्लियर बात? इस तरह आपको प्रैक्टिस करनी है इनकी। फिर था P S three, P S three का स्ट्रक्चर बनाया, संकरण एस पी थ्री है। क्यों है एस पी थ्री संकरण? क्योंकि तीन तो हैं बॉन्ड पेयर और एक है लोन पेयर, यानी कुल कितने कक्षक हैं जो संकरण की क्रिया में भाग ले रहे हैं? चार। चार कक्षक हैं तो एक एस का होगा, तीन पी के होंगे। तो आकृति इसकी चतुष्फलकीय होनी चाहिए थी, पर इस लोन पेयर ने तबाही मचा दी। आकृति त्रिकोणीय पिरामिड जैसी होगी और बंद कोण छोटा है 109 डिग्री 28 मिनट से, और बॉन्ड पेयर इसमें तीन है, एक लोन पेयर है, इसी ने ही परेशान कर दिया। इस तरह था हमारा सातवां क्वेश्चन। अब आते हैं आठवें क्वेश्चन पर, अभ्यास का आठवां। यद्यपि अमोनिया तथा एच टू ओ दोनों अणुओं की ज्यामिति विकृत चतुष्फलकीय होती है। भाई अमोनिया और पानी दोनों का जो स्ट्रक्चर है वो चतुष्फलकीय से बिगड़ा हुआ है, विकृत माने बिगड़ा हुआ है, दोनों का ही बिगड़ा हुआ स्ट्रक्चर है। तथापि, अरे इतनी शुद्ध हिंदी, तथापि जल में आबंध कोण अमोनिया की अपेक्षा कम होता है, विवेचना कीजिए। भाई जल में बॉन्ड एंगल कम क्यों है? सीधी बात है यार, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। यहाँ यूं बताओ लोन पेयर कितने हैं? एक, और यहाँ लोन पेयर दो हैं। जिसके दो दो दुश्मन हो उसकी तो तबाही ज़्यादा ही हो जाएगी।
<laughs> यहाँ एक लोन पेयर, ये एक लोन पेयर इन तीन बॉन्ड पेयर को धक्का दे रहा नीचे की तरफ, कितना धक्का दे देगा, ज़्यादा नहीं दे सकता है। और ये दो लोन पेयर दो बॉन्ड पेयर को धक्का दे रहे, तो ये तो ज़्यादा लोन पेयर हैं और बॉन्ड पेयर जिन्हें धकेलना वे कम है तो ज़्यादा धकेल देंगे, ज़्यादा प्रतिकर्षित कर देंगे। इसलिए एच टू ओ का बॉन्ड एंगल 104.5 डिग्री होता है, जबकि अमोनिया का होता है 106.7 डिग्री। क्लियर बात? मतलब अमोनिया के तीनों बॉन्ड उतने ज़्यादा बैंड नहीं कर पाए हैं और पानी के दोनों बॉन्ड ज़्यादा बैंड कर गए हैं, ज़्यादा ज़्यादा बैंड कर गए हैं। क्यों कर गए ज़्यादा बैंड? क्योंकि पानी के दोनों बॉन्ड जो है ना, इनके ऊपर ऑक्सीजन के ऊपर दो लोन पेयर हैं, दो लोन पेयर ज़्यादा धक्का देंगे दोनों बॉन्ड को, ऐसे ऐसे बॉन्ड नीचे चले जाएंगे। और अमोनिया में नाइट्रोजन के ऊपर जो एक बॉन्ड पेयर आपको नज़र आ रहा है, वो एक बॉन्ड पेयर यार कितना बिगाड़ लेगा, धक्का तो देगा पक्की बात है, चोर चोरी छोड़ देगा पर सीना चोरी तो नहीं छोड़ने का ना, धक्का तो वो देगा जरूर तीनों बॉन्ड्स को। 109 डिग्री 28 मिनट से 106.7 डिग्री पे नहीं लेके आ गया अकेला, पर ये तो दो दो हैं धक्का देने वाले, ये तो ज़्यादा डिस्टर्बेंस क्रिएट कर देंगे ना। समझ में आ रही ना बात? यही चीज़ लिख रखी है, पढ़ लेना इसे। नौवां क्वेश्चन देखते हैं, चलो क्या है। नौवां क्वेश्चन है, आबंध प्रबलता को आबंध कोटि के रूप में आप किस प्रकार व्यक्त करेंगे। अभी तो मैंने इस चीज़ को पढ़ा रखा आपको। आबंध प्रबलता आबंध कोटि के अनुक्रमानुपाती होती है, अतः आबंध प्रबलता का क्रम बराबर आबंध कोटि का क्रम। सिंगल बॉन्ड का बॉन्ड ऑर्डर एक है और इसकी प्रबलता सबसे कम है, कमजोर बॉन्ड है। डबल बॉन्ड की बंध कोटि दो है, ये मजबूत है, और इससे भी ज़्यादा मजबूत है ट्रिपल बॉन्ड जिसकी बंध कोटि बॉन्ड ऑर्डर होता है तीन। तो जितना ज़्यादा बॉन्ड ऑर्डर होगा, आबंध कोटि होगी या आबंध क्रम भी तो कहते हैं इसे, उतना ही मजबूत बॉन्ड होगा। प्रबलता माने मजबूती, ठीक है। तो ये कितने क्वेश्चन सॉल्व किए हैं हमने? नौ क्वेश्चन। बीच बीच में आप जो है ना स्क्रीनशॉट ले लेना, जहां भी आपको मौका मिलता हो वहां स्क्रीनशॉट ले लेना चाहिए या पोज करके लिख लेना चाहिए। पोज करके लिख लिया करो आप, ठीक है। कल को हम इस वीडियो को डिस्कस करेंगे, अड़तालीसवें वीडियो को, इसमें भी हम नौ से आगे के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो बेटे मेहनत और ईमानदारी से यार अपनी पढ़ाई करते रहो और अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते रहो, ठीक है। लगभग इस यूनिट में पचास वीडियो बनेंगे, पचास वीडियो में यूनिट कंप्लीट हो जाना चाहिए हमारा, फिर पांचवा यूनिट हम स्टार्ट करेंगे। अब मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो और नोट्स बनाते रहो, ठीक है। तो thank you very much for watching this video. Okay, bye.